हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे 20 अगस्त के Important Current Affairs. वीडियोस थोड़ी सी लेट मिल रही है आप लोगों को, इसके लिए सॉरी। आप लोगों को अगर ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो लेट मिलने के पीछे एक रीज़न है, आप लोगों को पता है कि अभी JKSSB exam conduct करवा रहा है, तो सारा दिन हम लोग जो है पूरी टीम यही एनालिसिस में अपना निकाल देती है कि क्या क्वेश्चन JKSSB पूछ रहा है, किस लेवल पे आपको क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जो हम लोगों ने चीज़ें पढ़ाई है क्या उसमें वो पार्ट कवर है। अगर हम लोगों से कोई चीज़ मिस हुई है तो हम लोग उस पर अब लेक्चर्स बना रहे हैं, ताकि इन फ्यूचर जो भी आपके एग्जाम्स होने हैं वहाँ पे कोई ऐसी चीज़ आपको ना दिखे जो हम लोगों ने कवर नहीं की। तो सारी टीम उसी में बिजी है, तो इसी वजह से थोड़े से डिले चल रहे हैं लेक्चर्स, और ये आपके 31 अगस्त तक थोड़े इसी तरीके से चलेंगे, तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट हमारे साथ करिएगा। और अगर आप लोग जे एंड के से हैं, आप लोगों ने कोई भी एग्ज़ाम अगर यहाँ पे अपीयर किया है, फिर वो असिस्टेंट रजिस्ट्रार का हो, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट हो, ग्रेजुएट लेवल यानी कि SI finance, junior assistant, JKSSB patwari, JSA, JKSSB JE civil, तो आप लोग चाहते हैं तो आप लोग मॉक टेस्ट या डिटेल नोट्स यहाँ पे ले सकते हैं। और अगर आप लोगों ने अपना सिलेबस अभी कवर कर लिया है, जिन बच्चों ने, आप लोग चाहें तो सेक्शनल टेस्ट अब आप लोग यहाँ पे लगाना शुरू कर सकते हैं। मैंने तभी आप लोगों को पहले नहीं कहा था देने के लिए। तो देना कहाँ पे है, आप लोग ऑलिव बोर्ड लिखेंगे प्ले स्टोर पे, आप लोगों को इस तरीके से ऐप दिख जाएगी, डाउनलोड करिएगा। 5 मिलियन डाउनलोड्स है, पूरे इंडिया में बेस्ट है ये। आप जैसे ही इस ऐप को डाउनलोड करेंगे आप लोगों को यहाँ पे दिख जाएगा, पूरे के पूरे कोर्सेज हैं यहाँ पे। अगर आप लोग जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। अगर आप लोग कोड यूज़ कर लेंगे TRIPLE S का, आप लोगों को 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। आ, तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, अभी हाल ही में यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड यानी कि USOF ने एक पैक्ट साइन किया है, किसके साथ, जिसके तहत हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड किया जाएगा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स में। तो ये पहला क्वेश्चन है, ये किसके साथ किया गया है? यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड ने अभी हाल ही में BSNL के साथ ये टाई अप किया है। तो इन्होंने आपस में ये टाई अप किया है, जिसके तहत कोशिश ये की जाएगी नॉर्थ ईस्टर्न जितने भी रीजन आते हैं वहाँ पे बेटर एक्सेस हो ई सर्विसेज का, जैसे कि ई गवर्नेंस हो, e education, e health, e commerce, e banking etcetera. तो ये इसके लिए किया गया है ताकि वहाँ पे जो इंटरनेट स्पीड है वो ज़्यादा हो। तो ये पहला पॉइंट आपको याद रखना है। बात करते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे होमवर्क मैं आपको आज जो दूंगा वो थोड़ा सा अच्छे लेवल के होंगे, क्योंकि हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं पेपर में क्या आ रही हैं चीज़ें। तो पहला होमवर्क आप लोगों के लिए ये है, आप लोगों को सेवन सिस्टर्स के नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताने हैं कि सेवन सिस्टर्स कौन सी हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जिन्हें कहा जाता है। इससे भी बेटर ये रहेगा अगर आप सेवन सिस्टर्स का नाम उनकी कैपिटल्स के साथ लिखें, क्योंकि एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चन ही देखने को मिले हैं।
तो आप लोग लिख के बताएं, अगर नहीं पता गूगल की हेल्प आप लोग ले सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने एक एमओयू साइन किया है किन कंपनी के साथ, जिसके तहत हॉस्पिटैलिटी को और टूरिज्म इंडस्ट्री को मजबूत करने की बात की गई है वहाँ पे। तो ये जो अभी हाल ही में एमओयू साइन किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने, ये किया गया है मेक माई ट्रिप इंडिया और इसके साथ साथ ही आईबीबो ग्रुप प्राइवेट लिमिटेड, यानी कि आंसर होगा option number D, both A and B. इनके साथ इन्होंने भी हाल ही में ये एमओयू साइन किया है, जिसके तहत कोशिश की जाएगी कि जितना भी टूरिज्म इंडस्ट्री है, क्योंकि आप लोगों ने देखा है कोविड नाइन्टीन के दौरान सबसे ज़्यादा अगर कोई इफेक्टिव हुआ है किसी को इफेक्ट, तो वो टूरिज्म इंडस्ट्री है। तो वापस से किस तरीके से इनको इम्प्रूव किया जाए, तो गवर्नमेंट अब प्राइवेट कंपनीज के साथ मिलकर एमओयू साइन कर रही है ताकि ज़्यादा बूस्टअप किया जाए। इसी के साथ साथ एक चीज़ आप, एक चीज़ आपको याद रखनी है, यहाँ पे एक नाम याद रखिएगा, साथी। अब ये साथी है क्या, तो ये मैं आपको बता दूं, ये है system for assessment awareness and training for the hospitality industry. हो सकता है आपसे यही पूछा जाए, तो ये आपको याद रखना है। तो ये किया जाएगा ऑनलाइन ट्रैवल एजेंसी प्लेटफॉर्म जितने भी मशहूर हैं, दो तो आप लोगों को पता है, आईबीबो और मेक माई ट्रिप का, तो इनके साथ ये अभी हाल ही में किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अगर आपसे पूछा जाए मिनिस्टर कौन है, तो ये हैं जी किशन रेड्डी, इनका नाम भी याद रखिएगा। जी किशन रेड्डी इस समय मिनिस्टर हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ है, तो ये है सिकंदराबाद। सिकंदराबाद कहाँ है, तो वो है तेलंगाना। अब तेलंगाना इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में अभी हाल ही में था। थर्टी नाइन्थ यूनेस्को की हेरिटेज साइट जो है रामप्पा टेम्पल, वो यहीं पे है, तो ये याद रखिएगा। एग्जाम में आजकल पूछे जाएंगे ये चीज़ें आपको आने वाले एग्जाम्स में, तो ये याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में इंडिया और यूएसए ने रिसेंटली एमओयू साइन किया है किस फील्ड के लिए, तो आपको बता दूं इंडिया ने अभी यूएसए के साथ साथ बांग्लादेश के साथ भी एमओयू साइन किया है। तो इंडिया ने जो पहला एमओयू साइन किया है यूएसए के साथ, ये किया गया है जियोलॉजिकल जियोलॉजी सेक्टर में इसके ऊपर। और जो अभी बांग्लादेश के साथ किया है वो किया गया है डिज़ास्टर के रिलेटेड, कि इसमें हेल्प कर सकेंगे दोनों कंट्रीज एक दूसरे की। तो ये अभी हाल ही में एमओयू साइन किया गया है, तो आपको दोनों याद रखने हैं एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो। यूएसए की कैपिटल क्या है? यूएसए की कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, जहाँ पे आप लोगों को ज़्यादातर जो यूनाइटेड नेशंस के बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के पार्ट्स हैं वो आपको दिखेंगे। एक चीज़ याद रखना, जितना भी फाइनेंशियली चीज़ें होती हैं यूएन की, वो सबके हेडक्वार्टर आप लोगों को जो है यूएसए में दिखेंगे, फिर वो आपका वर्ल्ड बैंक हो, आईएमएफ हो, तो ये याद रखना। इसी के साथ साथ इंडिया यूएसए के साथ मैंने आपको यूएसए की कैपिटल बता दी है यहाँ पे। तो बात करते हैं बांग्लादेश के रिलेटेड भी। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, और बांग्लादेश के इस समय प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना।
और वहीं यूएसए के कौन है? यूएसए के हैं जो बाइडन, जिनका नाम आप लोग वैसे भी अभी न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं अफगानिस्तान इशू के बाद। बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ यहाँ पे ये है, अभी हाल ही में कौन सी मिनिस्ट्री ऐसी है जिन्होंने अडॉप्ट किया है scheme for acceleration of private exploration agencies for minerals. तो ये किसने किया है? आप लोग इसको गेस भी कर सकते हैं नाम के साथ। ये किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के द्वारा। अब एग्जाम में क्वेश्चन ये नहीं पूछा जाएगा आपसे, एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाए मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के मिनिस्टर कौन है, तो वो हैं इस समय प्रहलाद जोशी। इनका नाम याद रखिएगा, प्रहलाद जोशी जी हैं इस समय मिनिस्टर। कॉन्स्टिट्यूएंसी भी साथ साथ याद रखिएगा, धारवाड़ जो है कर्नाटका में। कर्नाटका के लिए याद रखना खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम जो है वो वहाँ पे होंगी इस बार कर्नाटका में, तो ये इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्टैटिक जीके जिस हिसाब से पूछी जा रही है तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में किसने साइन किया है एक agreement on the cooperation of in remote sensing satellite data sharing? तो ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है ब्रिक्स नेशन के द्वारा, यानी कि ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, इन लोगों ने आपस में एक साइन किया है एग्रीमेंट जिसके तहत कोऑपरेशन होगी remote sensing satellite data sharing के ऊपर। तो ये किसकी चेयरमैनशिप के अंडर अगर आपको पूछा जाए किया गया है, तो इस समय जो चेयरमैनशिप है वो है इंडिया के पास। इंडिया के पास इस समय ब्रिक्स की चेयरमैनशिप है और साथ साथ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की भी चेयरमैनशिप है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है कि क्या India United Nation Security Council का परमानेंट मेंबर है? तो वो नहीं है। टोटल मेंबर कितने होते हैं? तो टोटल मेंबर होते हैं इनके पंद्रह, दस जो हैं वो होते हैं नॉन परमानेंट और पाँच होते हैं परमानेंट। इंडिया बहुत कोशिश कर रहा है इस समय परमानेंट बनने की, बट फिलहाल अभी नहीं है। तो आप लोग कहेंगे इंडिया भी परमानेंट नहीं है तो इसके पास प्रेसिडेंटशिप कैसे आई, चेयरमैनशिप कैसे आई? तो आपको बता दूं यहाँ पे क्या होता है, अल्फ़ाबेटिकली चलती हैं चीज़ें, जो जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उन लोगों को मिलती है। जैसे अगस्त में इस समय इंडिया है तो अगले साल दिसंबर में शायद से इंडिया को ये वापस से मिलेगी। और ब्रिक्स की भी इस समय किसके पास है? इंडिया के पास। जी ट्वेंटी की अगर पूछा जाए तो जी ट्वेंटी की है इस समय इटली के पास, तो ये भी याद रखिएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। सबसे पहले तो ये याद रखिएगा कि इस समय हेल्थ मिनिस्टर कौन है, वो है मनसुख मांडविया जी। इन्होंने लॉन्च किया है एक प्रोग्राम जिसके तहत इंक्रीज किया जाएगा to reach of P A A B P M J A Y to the poorest household of India. अब ये P A A B P M J A Y क्या है? तो ये है आपका आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। एग्जाम में कई बार डायरेक्ट ये पूछा जाता है। तो ये जो अभी हाल ही में किया गया है, कौन सा ऐसा स्कीम है जिसको लॉन्च किया गया है, तो इसका नाम है आरोग्य धारा 2.0। तो ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जो आने वाले आपके एग्जाम्स हैं वहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। Ministry of health and family welfare minister है मनसुख मांडविया जी। कॉन्स्टिट्यूएंसी इनकी जो है ये राज्यसभा मेंबर है गुजरात से, और गुजरात के जगह है धोलावीरा, जो कि fortieth UNESCO world heritage site में ऐड की गई है। और इन्हीं के साथ एक नाम याद रखिएगा लिवरपूल, जिसको भी हाल ही में हटाया गया है लिस्ट से, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आज का। अभी हाल ही में according to global crypto adoption index जो रिलीज किया गया है चेन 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 एनालिसिस के द्वारा, तो इसमें बताना है आप लोगों को इंडिया का रैंक क्या रहा है 154 कंट्रीज के बीच में। तो इंडिया का रैंक रहा है सेकंड। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको टॉप पे कौन है वो भी याद रखना है। ये है वियतनाम। वियतनाम की कैपिटल कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। थर्ड है यहाँ पे पाकिस्तान और सेकंड है यहाँ पे इंडिया। तो ये याद रखिएगा, जो अभी हाल ही में इंडेक्स रिलीज किया गया है ग्लोबल क्रिप्टो अडॉप्शन इंडेक्स को, तो इसमें इंडिया सेकंड पे है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में किसने अनाउंस किया है new global fund for cyber security name cyber security multi donor trust fund. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के एग्जाम में, जो है इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पे क्वेश्चन हर बार आपको देखते हैं, देखने को मिलते हैं। तो ये इसी तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ज़रूरी नहीं है आपसे ये पूछा जाए वर्ल्ड कप का, वर्ल्ड बैंक कब बना था, यूएनओ कब बना था। तो इसका आंसर क्या है, ये भी हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा लॉन्च की गई है new cyber security multi donor trust fund. तो ये आपको याद रखना है पहला पॉइंट। वर्ल्ड बैंक बना कब था, स्टैटिक जीके का पार्ट मैं आपको साथ साथ बताता हूँ। ये 1944 में बना गया था। टोटल मेंबर्स कितने हैं इसके आज की डेट में, तो वो है 189। प्रेसिडेंट कौन है, तो वो है डेविड मैलपास। वॉशिंगटन डीसी में इसका क्या है हेडक्वार्टर, मैंने आपको भी बताया, जितना भी पैसे वाली चीज़ें हैं वो सब अमेरिका ने अपने पास रखी थी, तो यहाँ से आप लोग इसको याद रख सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स आया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इस पर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। इस पे अभी आपको बताना है richest person in the world according to Bloomberg billionaires index 2021 कौन है। तो टॉप किसने किया है वर्ल्ड वाइड, तो वर्ल्ड वाइड टॉप किया गया है एलन मस्क के द्वारा। पहला पॉइंट। इसमें अगर आपसे पूछे टोटल कितने इंडियंस हैं जो फीचर हुए हैं, तो ये किए टोटल फीचर्स हुए हैं छः। एक नाम आप लोगों ने सुना होगा मुकेश अंबानी। वर्ल्ड में कौन से नंबर पे है, तो ये वर्ल्ड में ट्वेल्थ है। इनके अलावा गौतम अडानी, मैं आपको सिर्फ नाम बता रहा हूँ, अजीम प्रेम जी थर्टी सिक्स रैंक है इनका, ट्वेंटी थर्ड है यहाँ पे। शिव नडार फिफ्टी सेकेंड और लक्ष्मी मित्तल, इनका क्या है यहाँ पे रैंक, इनका रैंक है 71। ये पांच नाम ऐसे हैं जो आपको हर बार देखने को मिलते हैं, बट एक नाम ऐसा है जो इस बार ऐड हुआ है, वो है राधा कृष्ण दमानी का। ये कौन है? ये डी मार्ट एक एवेन्यू है सुपर मार्ट्स का, उनके मालिक हैं। तो इनका रैंक है 97, तो ये भी इस बार लिस्ट में ऐड हुए हैं, तो ये याद रखिएगा। इनसे पहले अगर मैं अभी ये तो नहीं पूछा जाएगा, बट जेफ बेजोस काफ़ी देर तक टॉप पे रहे थे। ये किसके मालिक हैं? ये हैं अमेजॉन के। आप लोगों को बताना है एलन मस्क किसके मालिक हैं, तो ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी हाल ही में आ, किस प्लेस पे ख़त्म किया है Indian grand master S L Narayanan ने RTU open chess championship tournament जो भी हुई है? आपसे एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि एस एल नारायण किस स्पोर्ट से रिलेटेड हैं। जैसे अभी हम लोगों ने देखा आपसे पेपर में पूछा गया है माइकल फिलिप्स के बारे में, उसैन बोल्ट पे क्वेश्चन पूछे हैं। तो इसी तरीके के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। याद रखना कौन से रैंक पे ख़त्म किया है ये तो मैं आपको बता दूं, इन्होंने ख़त्म किया है इस बार सेकंड पे। तो जीता किसने है? तो ये जीता है अलेक्जेंडर डॉनचेंको ने। अब ये कहाँ से है? तो ये जर्मनी के प्लेयर हैं। जर्मनी के एक और प्लेयर हैं, उनका नाम है वेटर, ये जेवलिन थ्रो के प्लेयर हैं, इनका नाम याद रखना, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। World UN world humanitarian day हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 19 अगस्त के दिन। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, 19 अगस्त को ये मनाया जाता है। अब 19 अगस्त को ही क्यों मनाया जाता है? एक कैनल होटल बॉम्ब अटैक हुआ था बगदाद इराक में, जिसमें 22 लोगों की जान गई थी, जिसमें आ, जो है आ, से, आ, मैं आपको बताता हूँ नाम, सर्गियो विरेरा मेलो थे, इनका भी निधन गया था। ये उस समय चीफ ह्यूमैनिटेरियन थे इराक के, तो इसीलिए 19 अगस्त को ही ये डे मनाया जाता है। तो ये आप याद रखना, एग्जाम में पूछा नहीं जाता, कई बार अपनी नॉलेज के लिए चीज़ें ज़रूरी होती हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी हाल ही में इंडिपेंडेंस डे के दिन चार नई डिस्ट्रिक्ट्स और 18 नई तहसील ऐड की गई हैं किस स्टेट में? तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी ये हाल ही में की गई है छत्तीसगढ़ के अंदर, और छत्तीसगढ़ पे अभी क्वेश्चन पूछा गया था कोरबा जो प्लांट है वो किस स्टेट में है। तो ये आपको चीज़ें याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाती हैं। अभी यही सब चीज़ों पे हमारी टीम लेक्चर बना रही है, तो तभी थोड़े से लेक्चर्स आप लोगों को स्लो मिल रहे हैं, थोड़े लेक्चर्स डिले हो रहे हैं। I hope आप लोग हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे। हम लोग बहुत ज़्यादा एफर्ट यहाँ पे इस समय लगा रहे हैं ताकि अभी भी जो दो से ढाई महीने आप लोगों के एग्जाम्स में हैं, कोई भी ऐसी चीज़ ना हो जो हम लोगों से मिस हो गई हो। अगर अभी हम लोगों से मिस हुई भी है तो हमारे पास टाइम है, हम उसको कवर करवा सकते हैं। तो इसीलिए क्लास आपको थोड़ा लेट मिल रही है। अभी आपको मिलेगी, नेक्स्ट क्लास मिलेगी आपको कल मॉर्निंग में, जिसमें 21st August के करेंगे, और कल शाम को ही हम कर देंगे 22 अगस्त के ख़त्म, और फिर कोशिश करेंगे एक सीक्वेंस में इस क्लास को चलाते रहें डेली बेसिस पे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। जो लोग इस चैनल पर नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
आप लोगों की वजह से हम लोग 142 के सब्सक्राइबर टच कर चुके हैं, तो बहुत अच्छा लगता है आप लोगों का प्यार देख के। हम लोग भी मेहनत कर रहे हैं, आप लोग भी मेहनत करते चलें, हम लोगों की मेहनत आप लोगों को ही सक्सेस तक लेके जाने की है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ, और मैं ब-, बहुत जल्द एक लाइव सेशन लेके आऊँगा जिसमें हम डिस्कस करेंगे सितंबर में हमारी स्ट्रेटेजी क्या रहेगी एग्जाम्स को लेके। तो चलिए bye bye, take care, all the best, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ।